meaning of life क्या है? आप शायद बोलोगे वॉर, अ बुक, अपॉर्चुनिटीज़ या फिर एक जर्नी। ऐसे क्वेश्चंस कभी कभी दिमाग में ज़रूर आते हैं। Plato की allegory of the cave इसी बारे में है। Welcome to academy of knowledge. Video शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Plato ने अपनी बुक द रिपब्लिक में सॉक्रेटिस और उनके स्टूडेंट ग्लूकॉन के बीच हुई कॉन्वर्सेशन का जिक्र किया है, जिसमें सॉक्रेटिस ग्लूकॉन से कुछ लोगों का ग्रुप इमेजिन करने के लिए कहते हैं जो बचपन से एक गुफा में कैद हैं। उनके हाथ, पैर और नेक सब चेन से बंधे हुए हैं, इसलिए वो एक जगह पर फिक्स हैं। वो लोग पूरी ज़िंदगी सिर्फ उनके सामने जो दीवार है उस पर बनने वाले शेडोज़ को देखते आए हैं। सॉक्रेटिस कहते हैं कि उनके पीछे कुछ हाइट पर एक आग जलती रहती है। उस आग और इन लोगों के बीच एक सड़क है जिस पर लोग आते जाते रहते हैं। उनके हाथों में सामान होते हैं जो उन प्रिजनर्स के सामने की दीवार पर शेडोज़ बनाते हैं। प्रिजनर्स इन शेडोज़ को सच समझते हैं क्योंकि अपनी पूरी ज़िंदगी वो ये शेडोज़ देखते आए हैं, इसलिए उनके लिए यही सच है। समय के साथ प्रिजनर्स ने इन शेडोज़ को नाम भी दे दिए हैं। एक दिन एक प्रिजनर अपनी चेन से फ्री हो जाता है। वो गुफा में आने वाली लाइट के पीछे जाता है और गुफा से बाहर आ जाता है। ये प्रिजनर अपनी ज़िंदगी में पहली बार गुफा से बाहर निकला था। उसकी आंखें सूरज की रोशनी झेल नहीं पाती क्योंकि वो तो सिर्फ अंधेरे का आदी था, पर धीरे धीरे उसकी आंखें खुद को सनलाइट के हिसाब से एडजस्ट कर लेती हैं। अपनी पूरी ज़िंदगी ये प्रिजनर सिर्फ शेडोज़ देखता आया था, पर अब इन चीज़ों को उसने रियल में देखा और उसे बताया गया कि केवल ये चीज़ें ही असली हैं और शेडोज़ एक धोखा। उसने ये मानने से इनकार कर दिया क्योंकि शेडोज़ उसे क्लियर दिखते थे। ये सब उसे काफ़ी पेनफुल लग रहा था। वो जल्द से जल्द अपनी गुफा में वापस जाना चाहता था, पर धीरे धीरे प्रिजनर ने नई रियलिटी को एक्सेप्ट करना सीख लिया। उसने देखा कि ये दुनिया कितनी कलरफुल है। रात में तारों को चमकते हुए देखा। उसे ये सब अनरियल सा लग रहा था क्योंकि वो अपनी ज़िंदगी में पहली बार ऐसा कुछ देख रहा था। फिर एक दिन उसने डायरेक्टली सन को देखा, उन सभी चीज़ों का एकमात्र सोर्स जो वो देख चुका था। सन उसे गुफा के डार्क डेज और उसके साथियों की याद दिलाता है और अब वो उनकी सोच से बिल्कुल भी कनेक्टेड महसूस नहीं करता। इसलिए अपनी नई दुनिया के बारे में बताने के लिए वो प्रिजनर गुफा में वापस जाता है।
अब गुफा में अंदर जाते वक्त उसे काफ़ी प्रॉब्लम होती है, क्योंकि वो उस अंधेरे का आदी तो रहा नहीं, इसलिए अंदर पहुँचने में काफ़ी टाइम लग जाता है। उसके साथ ही सोचते हैं कि बाहर की दुनिया ने उनके दोस्त को अंधा और कमज़ोर बना दिया है। जैसे ही वो उन्हें बाहर की दुनिया के बारे में बताता है, वो सभी उसे ज़बरदस्ती रोक देते हैं और उसकी बातों को सुनने से इनकार कर देते हैं। यहाँ तक कि उस इंसान को मारने की कोशिश करते हैं जो उन्हें फ्री करना चाहता है। Plato ने बताया कि इस एलिगरी के ज़रिए ह्यूमन लाइफ को समझा जा सकता है। ज़िंदगी में हमें जो भी दिखता है या दिखाया जाता है, हम उसे बिना सोचे समझे पूरा सच मान लेते हैं। उन इवेंट्स की तह तक जाने की कोशिश भी नहीं करते, बल्कि उन पर आंख बंद करके बिल्कुल उन प्रिजनर्स की तरह बिलीव कर लेते हैं। ये सोचने तक के लिए नहीं रुकते कि क्या पता इन शैडोज़ को तोड़ा मरोड़ा या बदला गया हो। हम भी उन प्रिजनर्स की तरह शैडोज़ से भरी दुनिया में कैद हैं। ये सब इतना कंफर्टेबल लगता है कि हम इनसे फ्री नहीं होना चाहते, क्योंकि हमारे लिए यही दुनिया सच है। पर फिर भी सच देखा और ढूंढा जा सकता है, चाहे कितना भी डिफ़िकल्ट क्यों ना लगे। अपने आसपास के इल्यूजन से वाकिफ़ होने की काबिलियत हम सभी रखते हैं, ठीक उस प्रिजनर की तरह। रियलिटी के साथ सामना काफ़ी पेनफुल हो सकता है, जैसे उस प्रिजनर ने पहली बार लाइट देखकर महसूस किया था, क्योंकि रियलिटी बिल्कुल अलग होती है। ये आपकी बीती हुई ज़िंदगी को झूठ प्रूव कर देती है और इस सिचुएशन में इंसान का वजूद खतरे में आ जाता है। Truth always hurts. हम एक मटीरियलिस्टिक वर्ल्ड में रहते हैं जो लगातार बदलता रहता है, इसलिए यहाँ ट्रू नॉलेज पाना इम्पॉसिबल है। सीजन्स बदलते हैं, बिल्डिंग्स चूर चूर हो जाती हैं, ग्रेट सिविलाइजेशंस आती हैं और जाती हैं, ह्यूमंस और सभी लिविंग थिंग्स मर जाते हैं, इवन प्रेजेंट कंडीशंस भी लगातार धोखा देती हैं। ऐसा लगता है कि कुछ भी सच नहीं। Plato कहते हैं इस लगातार बदलती और धोखा देने वाली दुनिया के पीछे एक परमानेंट रिलायबल दुनिया है, जिसे Plato वर्ल्ड ऑफ फॉर्म्स कहते हैं। वो कहते हैं फॉर्म्स जो नॉन फिजिकल होती हैं, एक्यूरेट रियलिटी को दिखाती हैं। वो मानते हैं कि फॉर्म्स ही होती हैं जो ट्रू नॉलेज बता सकती हैं। जैसे आप एक सर्कल इमेजिन कीजिए, अब आपने जो इमेजिन किया है वो उस सर्कल का परफेक्ट फॉर्म है। जब आप उसे ड्रॉ करेंगे तो वो उतना परफेक्ट नहीं होगा जितना आपने सोचा था, क्योंकि ये ड्राइंग उस परफेक्ट इमेजिनेशन की कॉपी है।
सर्कल की जो पिक्चर आपने इमेजिन की थी वो एक परफेक्ट फॉर्म है और जो ड्रॉ किया है वो उसका इम्परफेक्ट वर्जन है। Plato कहते हैं कि फॉर्म्स एक आइडिया है जो सिर्फ इमेजिनेशन में एग्जिस्ट करती है। फॉर्म्स सिर्फ जियोमेट्री तक ही सीमित नहीं है। Plato कहते हैं जो भी चीज़ आप देखते हैं उसका एक परफेक्ट एग्जाम्पल एग्जिस्ट करता है, जैसे women, man, tree, cloud, apple, door, house, कुछ भी हो सकता है। मॉडर्न वर्ल्ड की बात करें तो हमें सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स, मूवीज़ में या एडवर्टाइजमेंट्स या और भी बहुत सारी डेली लाइफ की चीज़ों में जो दिखाया जाता है वो सिर्फ एक इल्यूजन है। हम उसे सच मानकर खुद को लो फील कराते हैं या कंपेयर करने लगते हैं, जिसका कोई पॉइंट नहीं है। इसलिए जो भी हमें दिखता है वो इन सभी चीज़ों का शैडो है, सेम उन प्रिजनर्स की तरह जैसे उन्हें शैडोज़ दिखते हैं। Plato का कहना है फॉर्म्स जो हम इमेजिन करते हैं सिर्फ यही परफेक्ट होती हैं और रियल में जो भी दिखता है वो उसकी कॉपी है जो इम्परफेक्ट हो सकती है and most of the time होती भी है। जैसे ही एक फ़िलासफ़र ट्रू रियलिटी और उसका ना बदलने वाला नेचर पहचान लेता है, तब ये उसका फ़र्ज़ है कि वो उस गुफा में वापस जाए और अपने साथियों को उनके इल्यूजन से अवेयर करवाए, फिर चाहे वो उसे रोकने की कितनी ही ज़बरदस्ती क्यों ना करें। यहाँ ध्यान देना होगा कि सोक्रेटिस को इसी वजह से डेथ सेंटेंस दिया गया था। सोक्रेटिस एथेंस के लोगों को इल्यूजन से फ्री कराने की कोशिश में लगे रहते थे, इसलिए अथीनियन डेमोक्रेसी के लिए सोक्रेटिस को एक खतरा समझा जाने लगा। Plato allegory of the cave के ज़रिए एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट भी देते हैं। उनका मानना है कि ऐसे लोग जिनके अंदर उस गुफा से बाहर आकर सन को डायरेक्टली देखने की हिम्मत है, सिर्फ उन्हें रूल करना चाहिए। उनका मानना है फिलोसोफर्स के पास ही रियलिटी को समझने और देखने की शक्ति होती है, इसलिए आइडियल रूलर एक फिलोसोफर किंग होना चाहिए। जब ऐसा इंसान पावर में आएगा सिर्फ तभी लोगों को गुफा से बाहर आकर लाइट को देखने का मौका मिलेगा। जैसे जैसे आप ज़िंदगी में आगे बढ़ते हैं, क्या जो भी आपको नज़र आता है उसे कॉन्फिडेंस के साथ बोल सकते हैं कि ये सच है? हाँ भी हो सकता है और ना भी, पर शायद क्या पता एक दिन आपको भी वो लाइट नज़र आए। उस वक्त क्या आप लाइट को फॉलो करने की कोशिश करेंगे, ये जानते हुए कि उसे फॉलो करने के लिए फैमिली और फ्रेंड्स के अगेंस्ट जाना पड़ सकता है, या फिर आप अपने कंफर्टेबल इल्यूजन में ही रहना पसंद करेंगे? लाइट या फिर शैडो, ये एक हार्ड चॉइस है, पर घबराए नहीं, आप अकेले नहीं हैं, हम सभी इस गुफा में कैद हैं।
Thanks for watching. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और आगे ऐसे ही इंफॉर्मेशनल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।